ये मेल है सुषमा शिवराज जी हैं, ये है दिल्ली से और इनका कहना है कि मुझे जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम है, मेरी उम्र जो है चौवन साल है, ना मुझे सिर्फ घुटनों का दर्द है बल्कि रह रहकर कभी मुझे शोल्डर्स में pain हो जाता है तो कभी कमर दर्द हो जाता है, यानी कि कुल मिला के मेरे सभी जोड़ों में कभी ना कभी दर्द होता रहता है, तो जिससे मैं बहुत ज़्यादा परेशान आ चुकी हूँ, लग रहा है जैसे पता नहीं कितना बुढ़ापा आ गया है। तो डॉक्टर साहब प्लीज़ आप मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए।
जी देखिए, जोड़ों का दर्द उसमें इन्होंने पूरा मेंशन नहीं किया। हम तभी कहते हैं कि अपनी जो भी रिपोर्ट्स हैं वो भी हमें बताया करें कि uric acid की वजह से जोड़ों में दर्द है या हड्डियां कमज़ोर हो गई, Oustopenia, Osteoarthritis हो रहा है, Osteoporosis हो रहा है, या फिर Rheumatoid arthritis है।
जी।
क्योंकि जिस भी तरह का arthritis है उसका treatment थोड़ा सा बदल जाता है और रिजल्ट अच्छे मिलते हैं।
हम्म।
एक जनरल जैसे घुटनों का दर्द इन्होंने कहा, तो सब जिन्हें घुटनों के दर्द का treatment अभी समझ लें। जो ये हाथ की middle finger का ये मिडिल जोड़ है, देखिए जो middle finger का मिडिल जोड़ है, इस जोड़ पर इस machine के द्वारा इसको स्टिमुलेशन दीजिए। अभी के अभी आपको आराम आना शुरू हो जाएगा। तीन से पाँच मिनट इसको stimulate करना है। जिनके पास अभी machine नहीं है वो इसी जोड़ को खूब अच्छे तरह क्रीम या ऑयल से मल सकते हैं, या इस तरह की Sujok ring है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर इसको stimulate करने के बाद आपको methi की पट्टी इस तरह से लेनी पड़ेगी और उसको उस पर्टिकुलर जोड़ पर बांधना पड़ेगा। इस तरह से खूब टाइट इसको बांध देंगे और इसे छः से बारह घंटे तक अपने हाथ पर लगे रहने देंगे। इसका treatment करने के बाद आपको एक काम और करना है, जो ring finger है दोनों हाथों की, ये ring finger के नाखून के पास इसको ऐसे ऐसे खूब मलना है, ट्विस्ट करना है। इस पे हम ये वाली machine का प्रयोग भी कर सकते हैं। इससे आप पॉइंट्स को एक्टिवेट करिए खूब अच्छी तरह। और आपको बता दें कि ये पॉइंट फाइंडर भी है, अगर बॉडी में आपने पॉइंट सही चयन किया है कि नहीं तो ये machine बता देती है। बाकी जिनके पास ये machine है वो इसी machine के द्वारा इसको एक्टिवेट करेंगे, इस साइड भी और इस साइड भी।
हम्म।
तो ये चार पॉइंट को एक्टिवेट करने के बाद ये methi की रिंग होती है, इसको अपने नाखून के चारों तरफ लगा लीजिए। जैसा कि आपको बताया, इसका मिडल जोड़ लीजिए, उसको ट्विस्ट करिए, उसकी मसाज करिए, उस पर इस machine के द्वारा थोड़ा देर treatment देके methi बांध दें और जो ring finger के नाखून के चारों तरफ machine से स्टिमुलेशन के बाद methi बांध दें और अभी के अभी आपको रिजल्ट मिलेगा। और उसका रिजल्ट हमें ज़रूर ईमेल के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए आप बताते रहें।